कुरोना ठीका करण के दुत्तिय चरण में आज ललगपूर के जिलाचिकसाले के साथ ही चायनीद चार स्वास्त केंद्रों पर इसकी शुरुवात की गई जिसमें डॉक्टरों के साथ साथ स्वास कर्मियों को कुरोना वैक्सीन लगाई गई लगिकपुर में करोना वैक्सीन के टीका करन के दूसरे चरन की शुरूबात हुई है जहां जिलाचे किस साले के साथ ही चैनीद चार स्वास केंद्रों पर इसकी शुरूबात की गई जहाँ दूसरे चरण में भी डॉक्टरों वास्वास कर्मियों को क्रोनो वैक्सीन का टीका लगाया जाएगा जिसमें चार केंद्रों पर चार सो लोगों का टीका करण होगा सौअब विभाग ने दावा किया है कि यदि तीका करण के बाद कोई साइड एफेक्ट होता है तो उससे निपटने की सारी तैयारिया है वहीं वैक्सीन लगवाने वालों का दावा है कि वैक्सीन लगवाने के बाद कोई परिशानी नहीं हो रही है इस महामारी से बचाओ हे तू सभी को वैक्सीन लगवानी चाहिए आज लगवाक 20-25 लोगों को वैक्सीन हो चुका है और उनको 30 मिनिट के लिए अब्जबेशन में रखा गया है अभी तक किसी को कोई समस्चा नहीं आई लविद्पूर से अशोक सेन की रिपोर्ट क्रशी के छेत्र में सवारे अपना भविश्य आज ही एड्मीशन ले जिले का सबसे उत्तम क्रशी महाविद्याले शाम रागवेंद्र क्रशी महाविद्याले वद्डिग्री कॉलेज B.Sc क्रशी B.A. B.A. B.B. Com. B.Sc. Biomat क्राम धवाकर मौरानिपूर जासी मौरानिपूर का एक मात्र शांदार रेस्टराइड जहां कम दाम में मिलता है वाइव स्टार होटल वाला स्वाद तो एक बार जरूर आए और ले वेहतरीन खाने का अनद, शुद्धता और स्वक्षता का प्रत, मौरानिपूर मौती होटल के पास, स्टेशन रोट मौरानिपूर कावव्या स्मार्ट रेसिदेंसी मौरानिपूर में ठहरने का एक सर्वोत कम स्थान पुल एसी रेस्ट हाउस शादी, विवा, वर्दे पार्टी, कित्वी पार्टी वा अन्यशुब अफसरों के लिए संपत करें कावव्या स्मार्ट रेसिदेंसी कावव्या स्टेशन रोट मौरानिपूर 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 मौरानिपूर